सीता पूर्व जन्म में कौन थी, जानिए सच। जय श्री कृष्ण मित्रों, स्वागत है आप सभी भाइयों का हमारे YouTube channel दर्पण ज्ञान गंगा में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही रहस्यमयी है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि सीता जनक नंदिनी जो राम की पत्नी थी, ये पूर्व जन्म में कौन थी। तो वीडियो शुरू करने से पहले अपने दर्शकों से चाहूंगा, अगर हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल दर्पण ज्ञान गंगा को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी को अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आइए सीता की कहानी की ओर ध्यान देते हैं, लेकिन वीडियो के अंत तक बने रहें। बंधुओं, एक समय की बात है कि सीता पूर्व जन्म में एक वेदवती नाम की कन्या थी और ये विष्णु की भक्त थी और विष्णु की साथ साथ तपस्या भी किया करती थी। ये विष्णु जी को पति के रूप में प्राप्त करना चाहती थी। एक बार ऐसा हुआ, एक समय ये वेदवती तपस्या कर रही थी जंगल में, तो इधर रावण घूमने के लिए गया और वहीं से रावण गुजर रहा था जिस जगह पर ये वेदवती विष्णु भगवान की तपस्या कर रही थी। रावण ने देखा इस वेदवती के तरफ, क्योंकि ये वेदवती देखने में बहुत सुंदर थी, तो रावण ये वेदवती के पास में गया और कहने लगा, कौन है आप? आप तो बड़ी सुंदर हैं, आप हमारे साथ घर चलो और हमसे विवाह करो। तो वेदवती ने रावण से कहा, ऐसा कदापि नहीं हो सकता, क्योंकि मैं शादी करना चाहती हूं तो केवल विष्णु जी से, और उन्हीं को पति रूप में प्राप्त करना चाहती हूं और उन्हीं के लिए ये तप कर रही हूं। तो रावण ने जिद की, अर्थात जबरदस्ती की, और वेदवती के साथ वहीं पे दुर्व्यवहार करना चाहा। और जैसे ही रावण ने वेदवती को छुआ तो वेदवती ने अपने शरीर को वहीं भस्म कर दिया और भस्म करने से पहले कहा कि हे रावण, तूने हमारी तरफ कुदृष्टि डाली है और जा, मैं तेरी पुत्री बनकर के अगले जन्म में जन्म लूंगी और तेरी मौत का कारण बनूंगी, ये हमारा श्राप है। इतने शब्द कहने के बाद में वेदवती ने अपने शरीर को भस्म कर दिया। दोस्तों, धीरे धीरे समय बीतने के तत्पश्चात एक दिन रावण की पत्नी मंदोदरी के गर्भ से एक कन्या पैदा हुई। कन्या पैदा हुई तो रावण ने सोचा कहीं वही वेदवती ने तो नहीं जन्म लिया है। मौत के डर से रावण ने उस कन्या को समुंदर में फेंक दिया। इधर समुंदर की पत्नी वारुणी ने उस कन्या को पृथ्वी मैया के हवाले कर दिया और उसी कन्या को पृथ्वी ने राजा जनक के हवाले कर दिया, जो जनक ने अपनी पुत्री स्वीकार किया और जनक की पुत्री स्वीकार होने के कारण इसी का नाम जानकी भी पड़ा था। तो दोस्तों, उन्हीं जनक ने इस पुत्री का नाम सीता रखा, जिसका विवाह अयोध्या नरेश दशरथ के पुत्र राम से हुआ। सीता राम का विवाह हुआ, राम के लिए 14 वर्ष का वनवास हुआ और ये सीता वन में राम के साथ गईं। जब सीता वन में गई हैं तो रावण ने सीता का अपहरण किया। सीता का जब अपहरण किया तो राम ने जाकर के रावण का वध किया और सीता को लेके आए। अर्थात यानी सीता ही वही वेदमती सीता बनकर के और रावण की कन्या बनी है और रावण की ही मौत का कारण बनी। तो दोस्तों, सीता जो पूर्व जन्म में थी वो मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया है। जैसा मुझे जहां प्रमाण मिला वो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाया है। अब सच क्या है और झूठ क्या है तो वो खुद राम ही जाने। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक अवश्य करना और दूसरों को भी शेयर कर देना। राधे, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम बंधु।